So hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. हम स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ से क्लासेस। एक जो हमारे पास एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है उसमें हम सोच रहे हैं कि आपको NDA JEE के लिए कुछ प्रिपरेशन करा दें, तो उसके कंटेक्स्ट में आज से ये क्लासेस हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। अब आप तय करेंगे कि ये क्लासेस कितनी सफल हैं। और इसके पहले मैंने आपको सोल्यूशन दिया हुआ था कि कुछ क्वेश्चंस मैंने आपको कराए थे जो बोर्ड क्लास के एग्जामिनेशन के क्वेश्चन हुए थे वो आपको इसके पहले कराए गए थे। और अब जो है हम डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस को लेंगे। तो चलिए देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पहला क्वेश्चन उठाता हूं मैं। ओके, देखिए पहला क्वेश्चन है बाइनोमियल थ्योरम से। यहाँ पर टेंथ और नाइन्थ के कंसेप्ट दोनों हम, सॉरी टेंथ और नाइन्थ नहीं, एलेवेंथ और ट्वेल्थ के कंसेप्ट को लेकर के चलेंगे। तो ये क्वेश्चन आपके सामने है, एग्जाम में आए हुए सारे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हम करवाएंगे। तो क्वेश्चन है a minus b to the power n में n is greater than और equal to five, a minus b to the power n, n is greater than और इक्वल टू फाइव के द्विपद प्रसार में, के द्विपद प्रसार में पांचवें और छठवें पद का योग शून्य है। पांचवें तथा छठवें पद का योग शून्य है। तो आपको बताना है कि a upon B जो होगा वो किसके बराबर होगा। आपको बताना है कि a upon जी बी जो है वो किसके बराबर होगा। तो देखिए ऑप्शन दिया गया है, पहला five upon n minus four, second option B दिया गया है six upon n minus five, third option C दिया गया है n minus five upon six और फोर्थ ऑप्शन दिया गया है n minus four upon five. तो बाइनोमियल थ्योरम का क्वेश्चन है, कैसे करना है। क्वेश्चन क्या दिया गया है, a minus b to the power five, जहां एन की वैल्यू ग्रेटर देन फाइव है, इसके द्विपद प्रसार में पांचवें और छठवें पद का जो योग है वो शून्य है। तो देखिए हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, T R plus one, R plus one में पद क्या होता है, एन सी आर ए की पावर एन माइनस are और बी की पावर are. ये यहाँ पर ये फॉर्मूला हुआ करता है एन सी आर ए की power n minus r b की पावर are. तो कंडीशन यहाँ पर क्या दी जा रही है कि पांचवें पद और छठवें पद का योग कितना है, जीरो है। तो पांचवें पद को मैं क्या लिख सकता हूँ, T four plus one and T five plus one equal to कितना, जीरो। सो इसको लिखा जा सकता है T five equal to minus of T six. तो चलिए लिखते हैं इसकी एक्सपेंशन को हम लोग टी फाइव की एक्सपेंशन लिखेंगे किसके लिए, ए माइनस बी की पावर फाइव के लिए लिखते हैं। तो टी फाइव कितना हो जाएगा, देखो फोर प्लस वन है तो एन सी फोर ए की पावर एन माइनस फोर और माइनस बी की power four equal to negative N C five A की पावर एन माइनस फाइव और माइनस बी की पावर फाइव। ठीक है, ये हो गया। इसको सॉल्व कर दीजिए, एन सी फोर ए की power n minus four B की पावर फोर और ये माइनस बाहर आएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा एन सी फाइव ए की power n minus five into B की पावर फाइव। यहाँ से देखिए बी की पावर फोर से एक बी की पावर फाइव कैंसिल हो जाएगा, एक बी की पावर बच जाएगी। आपके पास पूछा गया है ए अपॉन बी क्या है, यहाँ देखिए एन माइनस फोर है और ये एन माइनस फाइव है, तो एन माइनस फोर बड़ा है एन माइनस फाइव छोटा है, तो यहाँ से एन माइनस फोर से एन माइनस फाइव कैंसिल हो गया। थोड़ा सा इसको सुधार लीजिए, N minus four power cancel हो जाएगी। समझ रहे हैं आप लोग इस चीज़ को, एन माइनस फोर से एन माइनस फाइव कैसे कैंसिल हो गया, एन माइनस फोर मतलब एक ज़्यादा, एन माइनस फाइव मतलब एक कम। तो अब यहाँ पर हमारे पास क्या क्या बच गया है, ये देखिए, तो मेरे पास इधर पे क्या बचा है, मेरे पास इधर पे बचा है N C four multiply by A equal to N C five multiply by B. तो हमें क्या चाहिए थी वैल्यू, हमें चाहिए थी A upon B. So A upon B equal to N C five divided by N C four. Okay, तो इसको आप सिंप्लीफाई कर लीजिए, कितना आ जाएगा, एन सी फाइव मतलब factorial n upon factorial five और एन माइनस फाइव, और N C four means factorial n upon factorial four और n minus four. Factorial n से फैक्टोरियल एन कैंसिल, जो नीचे है वो सबसे ऊपर चला जाएगा, factorial four factorial n minus four और factorial five factorial n minus five. थोड़ा इसको सिंप्लीफाई करिए, फैक्टोरियल फोर रहने दीजिए, एन माइनस फोर को मैं क्या लिखूंगा, n minus four into factorial n minus five और factorial five into factorial five को क्या लिखूंगा, five into factorial four into n minus five. N minus five से एन माइनस फाइव कैंसिल, फोर से फोर कैंसिल, तो करेक्ट आंसर कितना आएगा हमारे पास, हमारे पास आंसर आएगा n minus four upon five. तो चेक करते हैं ऑप्शन हमारे पास n minus four upon five, D is the correct option, हमारे पास ऑप्शन डी करेक्ट है। चलिए तो इसको स्क्रीनशॉट जल्दी से लीजिए और कहाँ पर नहीं समझ में आया है बताइए मेरे को। ओके, तो ए अपॉन बी की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, n minus four upon five.
ओके, क्या क्वेश्चन है देखिए, आपके पास दो पैरेलल लाइन है, एक पैरेलल लाइन ये जा रही है ऊपर से, ये वाली लाइन है, और एक लाइन आपके पास में ये है। आपको बताना है कि ये एंगल कितना होगा। दोनों लाइन आपस में पैरेलल है तो ये एंगल कितना होगा। <coughs> चलिए, बहुत सरल सवाल है ये। इसको करने का तरीका देखिए आप। एक तो पहला तरीका आप जो नाइन्थ क्लास में पढ़ के आए होंगे कि ये आपके पास में देखिए इस इस टाइप का सीन दिया हुआ है। आप एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर लीजिए। ये अगर अल्फ़ा है तो ये एंगल कितना हो जाएगा अल्फ़ा, और ये एंगल अगर बीटा है तो ये एंगल कितना हो जाएगा बीटा। तो टोटल एंगल जो ये बनेगा, this angle is equals to alpha plus beta. तो ये जो एंगल आपके पास बनेगा ये कितना होगा, अल्फ़ा प्लस बीटा एग्जैक्टली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन ड्रॉ कर रहा हूं। ये आपके पास एक लाइन है और इसके पैरेलल ये एक लाइन दी गई है और दोनों लाइन जो है इंटरसेक्ट कर रही हैं एंगल, जिसका एंगल का नाम है गामा। ये एंगल है अल्फ़ा और ये एंगल है आपके पास में बीटा, ठीक है। तो आपको बताना है कि alpha plus beta plus gamma की वैल्यू क्या होगी। चलिए बताइए, alpha plus beta plus gamma की वैल्यू क्या होगी। Alpha plus beta plus gamma की वैल्यू बताइए। कैसे करना है इस क्वेश्चन को। ये अल्फा है, आप क्या करिए, इसको, इस लाइन को आगे बढ़ा लीजिए। तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 180 माइनस अल्फा, ठीक है ना। ये वाला एंगल हो गया 180 माइनस अल्फा। ये एंगल अगर अल्फा है तो ये एंगल हो जाएगा 180 माइनस अल्फा। और ये देखिए, क्योंकि ये लाइन जो है ये इसी तरीके से पैरेलल जा रही है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, जैसे ये आपके पास एंगल बना हुआ है और ये एंगल आपके पास बना हुआ है, ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, एकांतर कोण अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से। सो अगर ये बीटा है तो ये होगा 180 माइनस बीटा, और अगर ये 180 माइनस बीटा है तो ये भी कितना होगा, ये होगा 180 माइनस बीटा। अब ध्यान से देखो क्या हो रहा है।
ये देखो, ये एंगल गामा बन रहा है, ये वाला एंगल है 180 माइनस अल्फा और ये एंगल है 180 माइनस बीटा। तो अब ये आपके पास क्या लग जाएगा, एक्सटीरियर एंगल थ्योरम, बहिर्गत कोण प्रमेय लग जाएगी। और बहिर्गत कोण प्रमेय कहलाती है कि जो बहिर्गत कोण होता है वो दो दूरस्थ अंतः कोणों के योग के बराबर होता है। तो 180 माइनस अल्फा प्लस 180 माइनस बीटा, तो अल्फा को इधर ले आइए तो gamma plus alpha plus beta equal to 180 plus 180, answer कितना हो जाएगा 360 डिग्री। तो किस तरीके से, मतलब यदि आपके पास ये सिस्टम बन रहा है, ओके, ये कोण अल्फा है, ये कोण बीटा है और ये बाहर वाला कोण गामा बन रहा है, तो कंडीशन रट लीजिए, alpha plus beta plus gamma की वैल्यू कितनी होती है 360। डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन ड्रॉ कर रहा हूं। अगले क्वेश्चन में आपके पास में ये एंगल दिया गया है 40 डिग्री और ये एंगल है थीटा और ये एंगल फिर से है, सॉरी ये थीटा बनाया था, theta, and this angle is 110। ये 110 डिग्री का एंगल है, ओके। और अगर ये एंगल अल्फा है, ये एंगल बीटा है और ये एंगल अल्फा है और ये एंगल बीटा है, तो आपको बताना है कि अल्फा प्लस बीटा, आपको थीटा की वैल्यू बतानी, सॉरी मुझे बतानी है व्हाट इज थीटा। थीटा ये बना हुआ है, आपको बतानी है थीटा की वैल्यू क्या होगी। चलिए बताइए थीटा की वैल्यू क्या होगी। कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को, देखो अम, आपके पास में सबसे पहले मैंने अभी आपको पढ़ाया कि ये जो बाहर वाला एंगल होता है ये इन तीनों का सम होता है। जस्ट now अभी मैंने आपको बताया था, अभी आपने याद होगा, करा होगा, मैंने बताया था ये एंगल अगर अल्फा है, <clears throat> ये बीटा है, और ये कितना है अपने पास में, ये गामा है। तो ये जो एंगल हुआ करता है, बाहर वाला एंगल जो होता है वो होता है alpha plus beta plus gamma, तीनों का ये जो होता है ये सम हुआ करता है, alpha plus beta plus gamma, ये तीनों का सम हुआ करता है। उस प्रॉपर्टी को यदि हम यूज़ करते हैं, ओके, तो उस प्रॉपर्टी को यदि मैं इस्तेमाल करता हूँ यहाँ पे, तो क्या कंडीशन आएगी देखिए, उस प्रॉपर्टी को यदि मैं इस्तेमाल करता हूँ तो यहाँ पे कंडीशन आएगी theta is equal to alpha plus forty plus beta, मतलब मैं लिख सकता हूँ theta is equal to alpha plus beta plus कितना forty, theta is equal to alpha plus beta plus forty. और अब इसके बाद इस बड़े वाले ट्रायंगल में आ जाइए, देखिए इस बड़े वाले ट्रायंगल में आ जाइए और यहाँ से अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकाल लो। बड़े वाले ट्रायंगल में अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकाल लो, तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थीटा माइनस फोर्टी। ये देखो कहाँ से आ गई ये वैल्यू, ये इधर से आ गई। अब बड़े वाले ट्रायंगल में आ जाओ, इस वाले में, ये देखिए ये जो बड़ा वाला ट्रायंगल है, तो बड़े वाले ट्रायंगल में क्या प्रॉपर्टी लगेगी, तो क्या होगा, अंदर का एंगल है अल्फा थीटा और बीटा, तो alpha plus theta plus beta equals to 110 degree, ठीक है, 110 डिग्री। और यहाँ पर हमारे पास अल्फा प्लस बीटा है और ये प्लस में थीटा है is equals to 110। So alpha plus beta की वैल्यू कितनी हो गई, theta minus forty plus theta equals to 110। So theta plus theta कितना हो गया, two theta minus forty is equals to 110। So two theta is equals to 110 plus forty, so two theta is equal to कितना हो गया, 150। So theta is equal to कितने डिग्री होगा, 75 डिग्री। तो ऑप्शन यहाँ से आपसे आंसर पूछा गया था कि थीटा की वैल्यू कितनी होगी, तो ये होगी 75 डिग्री, ठीक है। तो एक ज़बरदस्त हमारे पास मतलब एक शॉर्टकट आप लोग ज़िंदगी भर के लिए नोट कर लो कि अगर आपके पास में कोई डायग्राम बना हुआ है और कुछ इस तरीके का डायग्राम है, ये एंगल है अल्फ़ा, ये एंगल है बीटा और ये एंगल है गामा, तो ये जो बाहर वाला एंगल होता है ना, ये होता है alpha plus beta plus gamma. ये एक शॉर्टकट, अच्छा शॉर्टकट का ये काम करेगा। ये एंगल जो होता है ये होता है alpha plus beta plus gamma, और इसको प्रूफ करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आपको मैं इसको प्रूफ भी करके दिखा देता हूँ। देखो यहीं पर प्रूफ कर देता हूँ।
ठीक है, जैसे मान लो ये एंगल अल्फा है, ये एंगल बीटा है और ये एंगल गामा है, तो यहाँ से इसको एक्सटेंड करके यहाँ तक लेकर के आओ, ठीक है ना, इसको आपने एक्सटेंड करके यहाँ तक लेकर के आ गया। अब देखो ये जो एंगल बनेगा ये इन दोनों का सम बनेगा। क्यों बनेगा सम, योग क्यों बनेगा? बिकॉज ये जो है ये इसका एक्सटीरियर एंगल है, तो ये एंगल क्या बनेगा, अल्फा प्लस बीटा, और इन दोनों का जो एक्सटीरियर होगा वो ये बनेगा, तो ये क्या बन जाएगा, alpha plus beta plus gamma. तो ये बड़े आराम से आप इसको प्रूफ कर सकते हो। कहीं पर आपको रोकना है तो ज़रूर आप कहिए कि सर रुकिए, एक्सप्लेन करिए किसी पॉइंट को, तब आपकी पढ़ाई हो पाएगी। ऐसे अगर आप सोच के आए हो कि हमें तो चुप बैठना है और कुछ बस सुनते रहना है, तो ऐसे पढ़ाई नहीं होती है। इंटरेक्ट करना होगा, बात करनी होगी, जहाँ पर आपको डाउट है वहाँ पर पूछना पड़ेगा, तब आपकी पढ़ाई हो पाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं आपको शॉर्ट ट्रिक सिखा रहा हूँ। अगले क्वेश्चन में आपको एक बहुत बढ़िया शॉर्ट ट्रिक सीखने को मिलेगी। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन कहा गया एन सी जीरो का स्क्वायर प्लस एन सी वन का स्क्वायर प्लस एन सी टू का square plus dot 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 up to N C N का स्क्वायर, ठीक है ना। और आपसे पूछा गया है कि इसका जो है, इसका जो है योग क्या है, इसकी वैल्यू जो है वो कितनी आएगी। ऑप्शन ए है <coughs> two N C N, option B है N C N, option C है आपके पास में N C two N, and option number D है आपके पास में नन ऑफ दीज। तो देखिए आपको यहाँ पर ये प्रूफ करना है कि इस सम की वैल्यू क्या होगी। लास्ट टर्म देखिए क्या है, लास्ट टर्म है एन सी एन, जो इसका एंथ टर्म है वो एन सी एन है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर n इक्वल्स टू वन ले लेता हूँ, ओके, n इक्वल्स टू वन ले लेता हूँ, n इक्वल्स टू वन। कैसे, मैं short trick, short trick use कर रहा हूँ, तो कैसे यूज होगी शॉर्ट ट्रिक, इसको अच्छे से समझना तब आपको क्लियर होगी। n इक्वल्स टू वन के लिए मैं अपना मेरा जो एक्सप्रेशन बनेगा वो कहाँ तक बनेगा, n इक्वल टू वन मतलब ऊपर n जो रहेगा रहेगा, नीचे वन आना चाहिए, नीचे कितना आना चाहिए वन। तो देखिए वन यहाँ पर आ रहा है, मतलब मुझे दो टर्म लेने पड़ेंगे, दो टर्म। तो n इक्वल टू वन के लिए जो मेरे पास आंसर आएगा वो आएगा एन सी जीरो का स्क्वायर plus n C one का square. Okay, N C zero का स्क्वायर प्लस एन सी वन का स्क्वायर, ये हो गया। और अब एन की वैल्यू अपन ने क्या ले रखी है, एन की वैल्यू वन ले रखी है, तो एन की वैल्यू वन पुट करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, वन सी ज़ीरो का स्क्वायर प्लस वन सी वन का स्क्वायर। वन सी ज़ीरो कितना होता है, वन होता है, और वन सी वन भी कितना होता है, वन होता है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, टू आ गया है। मतलब ऑप्शन से एन इक्वल टू वन के लिए ये जो समीकरण है, एक्सप्रेशन है, इसकी वैल्यू कितनी आ गई है, टू। अब इनमें देखते हैं कि हमें कौन देता है टू। तो चलिए ए ऑप्शन देखते हैं। तो ए ऑप्शन में आएगा एन की वैल्यू वन डालिए तो कितना आएगा, two into one two C one. तो भैया टू सी वन की वैल्यू कितनी होती है, टू ही होती है। दूसरा मतलब ये ऑप्शन सेट हो रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। दूसरा यदि बात करूँ तो वन सी वन जो कि गलत है क्योंकि वन सी वन तो वन होता है। अगला कितना हो जाएगा, वन सी टू जो कि पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि वन सी टू कभी हो नहीं सकता है, वन सी टू हम नहीं ले सकते हैं, ये पॉसिबल नहीं करेगा। और फिर इसके बाद नन ऑफ दीज, तो करेक्ट आंसर इसका कितना हो गया, टू एन सी एन। तो देखिए एक बहुत ही खतरनाक सा क्वेश्चन था जिसको हमने बहुत सिंपल तरीके से यहाँ पे सॉल्व कर लिया है जस्ट वैल्यू पुट करके। तो आप लोग भी इस तरीके की आदत बनाइए कि हम वैल्यू पुट करके आंसर कर लेंगे। चलिए अगला नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन है कि आपके पास कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, p x square minus two x plus two equal to zero. ये एक वर्ग समीकरण यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपके सामने दिया गया है। ओके, कह रहा है कि इस समीकरण के कैसे गुणनखंड हो, रैखिक गुणनखंड। The this equation having linear factor, रैखिक गुणनखंड मीन लीनियर फैक्टर। ओके, गुणनखंड हो तो बताना है आपको कि p का मान क्या होगा। P greater than और equal to one by two, p greater than one by two, okay, p equal to one, और डी ऑप्शन दिया गया है p equal to to. देखिए क्या कह रहा है, रैखिक गुणनखंड। रैखिक गुणनखंड का मतलब आप जानते हैं, जैसे आपके पास कोई a x square plus b x plus c का समीकरण है, उसके रैखिक गुणनखंड मतलब x माइनस अल्फा और x माइनस बीटा, ये इसके गुणनखंड होंगे। और जब इसके गुणनखंड होंगे तो इसके कितने मूल निकलेंगे, कितने रूट्स निकलेंगे, इसके दो रूट्स निकलेंगे। ओके, तो दो रूट्स की कंडीशन क्या होगी, दो रूट्स की कंडीशन होगी हमारे पास, क्या कंडीशन बनेगी दो रूट्स की, दो रूट्स की कंडीशन होती है d is greater और इक्वल टू ज़ीरो। जो विविधकर होता है वह शून्य या शून्य से बड़ा हुआ करता है, d is greater than और इक्वल टू ज़ीरो। तो अब इस कंडीशन में d की वैल्यू ग्रेटर और इक्वल टू ज़ीरो, तो यहाँ पर लगाइए b square minus four a c is greater than और इक्वल टू ज़ीरो, तो b कितना हो जाएगा यहाँ पे माइनस टू का square minus four into a की वैल्यू p और c की value two is greater than और इक्वल टू ज़ीरो, तो माइनस टू का स्क्वायर माइनस फोर और minus eight p greater than और इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। तो इसको जीरो से, इसको माइनस वन से गुणा कर दीजिए, माइनस वन से गुणा कर देंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस वन से गुणा कर देने पर अपने पास हो जाएगा माइनस फोर और प्लस एट पी और इनइक्वालिटी का साइन चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा लेस देन और equal to zero, minus four plus eight p less than और इक्वल टू ज़ीरो, तो eight p less than और इक्वल टू फोर, तो p is less than और equal to four upon eight, तो p is less than और equal to one by two. तो स्क्रीनशॉट ले ले जल्दी से, इसका आंसर क्या होगा, p is less than और इक्वल टू वन बाई टू। एक मिनट, ऑप्शन में लेस देन और equal to one by two की जगह मैंने ग्रेटर देन लिख दिया, सही कर लीजिए, ये लेस देन और equal to one by two, option number A is the correct. Okay, ये ऑप्शन थे। चलिए ठीक है, डन, नोट कर लीजिए इसको, स्क्रीन पे है जो आपके सोल्यूशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो आया है एग्जाम में वो है आपको स्टैटिस्टिक्स से, सांख्यिकी से, ठीक है, सांख्यिकी। तो अगला कंसेप्ट जो है आपको सांख्यिकी का है। तो ये क्वेश्चन मैं अभी यहाँ पे नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि सांख्यिकी थोड़ा आपको उतना अच्छा टच मैंने अभी नहीं कराया है, पहले उसकी प्रॉब्लम करा ली जाए फिर उसके बाद हम करेंगे सांख्यिकी को। यस, अगला क्वेश्चन लिखेंगे, उस रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके अक्ष, जिसके अंतःखंडों के व्युत्क्रम ए तथा बी हैं। रेखा को मैं सवाल लिख देता हूं, उस रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए कीजिए जिसके अंतःखंडों का व्युत्क्रम, जिसके अंतःखंडों का व्युत्क्रम क्या है भैया? अंतःखंडों का व्युत्क्रम ए और बी, ए तथा बी है। ओके, तो मान लीजिए आपके पास रेखा का समीकरण होता है x upon a plus y upon b equals to one, but यहाँ पर ए और बी तो अंतःखंड होते हैं, बट इन सिचुएशन में आपको अंतःखंड का व्युत्क्रम दिया गया है, मतलब जो ए है वो कितना है, वो है अंतःखंड का व्युत्क्रम, वो है वन अपॉन ए, और जो बी है वो कितना है one upon b. So so simple, यहाँ से ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए की वैल्यू हो जाएगी, ए ऊपर जाएगा, ये हो जाएगी वन अपॉन ए, और यहाँ से बी की वैल्यू हो जाएगी कितनी, वन अपॉन बी। तो अब इसको ऊपर भेज दीजिए, तो एक्स अपॉन ये हो जाएगा one by A plus y upon one by b equals to one. So ये कितना हो गया, a x plus b y equal to one. तो ये बहुत ही सरल सवाल, इसको भी आप लोग नोट करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा आया है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बिंदुओं ए वन बी वन तथा ए टू बी टू से बराबर स्थित दूरी से बराबर दूरी पर स्थित बिंदु के बिंदु पथ का समीकरण दिया गया है। मतलब मैं प्रश्न लिख देता हूं, बिंदु A one comma B one तथा A two comma B two से बराबर दूरी पर स्थित बिंदु का बिंदु पथ, स्थित बिंदु का बिंदु पथ जो है, बिंदु पथ का समीकरण क्या दिया गया है, A one minus A two into x plus B one minus B two into y plus c equal to zero है। तो आपको बताना है तो सी का मान क्या होगा। देखिए क्या कंडीशन कही जा रही है कि एक आपके पास बिंदु है A one comma B one और दूसरा बिंदु आपके पास में है A two comma B two, और इससे जो बराबर दूरी पर स्थित बिंदु है, इससे जो बराबर दूरी पर आपके पास बिंदु जा रहा है, तो बराबर दूरी पर कौन जाएगा, ये बिंदु पथ बनेगा बराबर दूरी पर। तो इस दोनों बिंदुओं से बराबर दूरी पर जो बिंदु बन रहे हैं उसका बिंदु पथ, तो बराबर दूरी पर जो बिंदु चलेगा वो इस सरल रेखा पे चलेगा।
और ये है इस सरल रेखा का समीकरण, बिल्कुल है जो आपको दिया गया है, क्योंकि बिंदु पथ एक प्रकार का समीकरण होता है। तो आपको कह रहा है कि अगर ये इसका समीकरण है तो c का मान ज्ञात कीजिए। देखिए, तो अगर ये इस बिंदु पथ का समीकरण है तो ये जो मध्य बिंदु होगा ये इसी बिंदु पथ पे बैठा होगा, और इस मध्य बिंदु के निर्देशांक क्या होंगे? मध्य बिंदु होगा A one plus A two by two और B one plus B two by two, sorry B one plus B two by two. ये मध्य बिंदु के निर्देशांक किसी सरल रेखा पर बैठे होंगे। तो चलिए एक काम करते हैं, इसको पुट कर दीजिए। तो A one minus A two के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए A one plus A two by two. क्या कर रहे हैं हम लोग? हम लोग x के निर्देशांक और y के निर्देशांक इस समीकरण में रख रहे हैं, है ना, क्योंकि इसको संतुष्ट करेगा। और ये है b one minus B two multiply by B one plus B two by two और प्लस सी की वैल्यू कितनी है, जीरो। अब हमारा c का मान आ जाएगा थोड़ी देर में। तो देखिए ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा A one square minus A two square upon two plus B one square minus B two square upon two और plus c equal to zero. तो यदि मैं इसको इधर ले जाता हूँ तो क्या बन जाएगा मेरे पास में, देखिए यदि मैं पहले आ, c को उधर ले जाऊं या इसको इधर ले जाऊं कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो c is equal to minus common ले लीजिए और माइनस कॉमन लेने के बाद ये हो जाएगा कितना, A one square minus A two square plus B one square और माइनस का B two square whole divided by two. अब थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए तो c का मान आ जाएगा one by two, minus sign खोलेंगे तो जो माइनस के टर्म है वो प्लस में हो जाएंगे, A two square minus A one square plus B two square minus B one का स्क्वायर, टू तो है ही है, बाहर ले लिया अपन ने, तो ये होगा इसका आंसर, c का मान ये होगा, इसको नोट कर लीजिए। <clears throat> क्लियर। क्वेश्चन कह रहा है कि कि किसी ट्रायंगल है कोई और ट्रायंगल में एक भाग की टेंजेंट जो है दूसरे भाग की टेंजेंट का के गुना है, ठीक है। पूरा क्वेश्चन मेरे को मिल नहीं रहा, हाँ मिल गया, यस। चलिए क्वेश्चन मैं पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको क्वेश्चन क्या लिखा है। क्वेश्चन लिखा है यदि थीटा कोण को दो ऐसे भाग में बांटा जाता है, मतलब आपके पास कोई कोण थीटा है उसको आप दो भागों में बांट रहे हो, ओके, तो थीटा को आपने दो भागों में बांट लिया, अल्फा और बीटा।
ओके, तो क्या लिख सकते हो आपकी alpha plus beta equal to theta या theta equal to alpha plus beta. यदि कोण थीटा को ऐसे दो भागों में बांटा जाता है कि एक भाग की टेंजेंट दूसरे भाग की टेंजेंट का के गुना है, ठीक है ना। तो टेंजेंट क्या होता है? टेंजेंट यानी कि टेन। तो गिवन है एक भाग की टेंजेंट यानी कि टेन अल्फा बराबर है दूसरे का टेन गुना यानी के टाइम्स ऑफ टेन बीटा, दूसरे का टेन गुना है। और क्या कह रहा है? और उनका जो अंतर है वो फाई है, मतलब यहाँ पर जो एंगल्स हैं जो दो भाग में बांटा है आपने, उनका अंतर कितना दिया है? फाई, मतलब अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू कितनी है? फाई। फिर आपको ज्ञात, ज्ञात क्या करना है? आपको ज्ञात करना है कि साइन थीटा का मान क्या होगा। ठीक है, यहाँ से हटा करके मैं इसे यहाँ लिख देता हूँ। आपसे पूछा गया है कि साइन थीटा का मान क्या होगा। ऑप्शंस क्या क्या हैं? ऑप्शन है k plus one upon k minus one sine phi, B option है k minus one upon k plus one sine phi, option number C है two k minus one upon two k plus one sine phi, two k minus one upon two k plus one sine phi, और चौथा ऑप्शन है नन ऑफ these. तो ये चार ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं और आपको बताना है कि राइट ऑप्शन कौन सा है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे ये कहा गया है कि हम थीटा को दो पार्ट में बांट चुके हैं, तो alpha plus beta equal to theta और alpha minus beta equal to phi दिया गया है, tan alpha equal to k tan beta दिया गया है। अब इसको हम कैसे सॉल्व करें, देखिए तो अल्फा और बीटा हमको लेकर के आना है और पूरी कहानी को हमको कहाँ लेकर के जाना है, साइन की तरफ लेकर के जाना है। तो मैं सॉल्व करता हूँ, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ sine alpha upon cos alpha equal to k sine beta upon cos beta. तो ये हो जाएगा sine alpha into cos beta upon cos alpha into sine beta equals to k. अब यदि यहाँ पर आप कंपोडेंडो डिविडेंडो लगा दें यानी योगांतरानुपात लगा दें तो आपके पास अल्फा प्लस बीटा की एक्सप्रेशन बन जाएगी, ठीक है ना। योगांतरानुपात कहता है नीचे वाली चीज़ को एक बार जोड़ो और एक बार माइनस करो। तो कैसे सॉल्व करेंगे हम, देखिए <clears throat> इसको मैं नेक्स्ट पेज पे लिए चलता हूँ तब ये समझ में आएगा आपको। यस, ओके, हेलो, यस, ठीक है। तो इसको अब देखिए किस तरीके सॉल्व करेंगे हम। यहाँ पे इसको कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाते हैं, योगांतर अनुपात। तो sine alpha into cos beta plus cos alpha into sine beta, नीचे वाली चीज़ एक बार ऐड कर दीजिए, और sine alpha into cos beta minus cos alpha into sine beta. ऊपर वा, नीचे वाली चीज़ को एक बार जोड़ना पड़ता है, एक बार घटाना पड़ता है। के के नीचे कौन है, वन है, तो के plus one upon के माइनस वन। ये क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा साइन अल्फा प्लस बीटा और नीचे हो जाएगा sine alpha minus beta equal to K plus one upon K minus one. ठीक है, बैक साइड में चलते हैं। देखिए अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हमको कितनी दी गई है, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू थीटा दी गई है और अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू फाई दी गई है। तो यहाँ से अल्फा प्लस बीटा यानी कि साइन थीटा अपॉन ये कितना हो गया, sine phi equal to K plus one upon K minus one. तो क्या साइन फाई हमारा आ गया? हाँ आ गया, ऑलमोस्ट आ चुका है आंसर हमारा। तो हमारे पास देखिए साइन फाई की वैल्यू पूछी गई है, तो यहाँ से इसको ऊपर ले जाइए तो या पलट दीजिए तो भी ठीक है। तो पलट देता हूँ मैं, sine phi upon sine theta equal to K minus one upon K plus one. So sine phi is equal to कितना हो जाएगा, K minus one upon K plus one into sine theta. तो ऑप्शन क्या होगा, K minus one upon K plus one into sine theta, option A. ऊपर क्या है, K minus one, sorry option number B है, ऑप्शन बी है, क्योंकि K minus one upon K plus one sine phi आया है यहाँ पे। ठीक, इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अब इसकी एक बहुत अच्छी शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। देखिए ऐसा क्वेश्चन यदि एग्जाम में आए तो यहाँ तक अगर आप ऐसे करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो बेहतर है कि आप इस क्वेश्चन को शॉर्ट ट्रिक से डील करिए। देखिए कहा क्या गया था, कहा यह गया था कि आपके पास कोई एंगल थीटा है जिसको दो पार्ट में आपको तोड़ा गया है। तो थीटा मान लीजिए 90, तो 90 को आपने दो पार्ट में तोड़ दिया है। तो पहला एंगल आपने जो अल्फा है, अल्फा की जगह 60 ले लिया और बीटा की जगह क्या ले लिया, 60 एंड 30। ओके, तो आपके पास में अल्फा थीटा इक्वल्स टू हो गया alpha plus beta, nine sixty plus thirty, ये तो हो गया। और दूसरा एंगल आपके पास दिया था फाई, और फाई कितना था, alpha minus beta, that is equal to sixty minus thirty, यानी कि 30 डिग्री, ये आ चुका है आपके पास। अब दूसरी कंडीशन आपके पास क्या दी थी, दूसरी कंडीशन दी थी कि टेन अल्फा जो था that is equal to K tan beta, K tan beta. तो यहाँ पे टेन अल्फा मीन्स कितना है, tan sixty degree equal to K times of tan thirty degree. Okay, ये कितना हो जाएगा, root three equal to K into one upon root three. तो root three into root three कितना हो गया, के, मतलब के की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ गई है। अब आपसे क्या पूछा गया है, आपसे पूछा गया है कि बताइए, जो क्वेश्चन में आपके पास पूछा गया आपको, मैं स्लाइड में ले चलता हूँ।
तो आपसे पूछा गया है कि साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी। साइन थीटा की वैल्यू आपको बतानी है कि साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी और ऑप्शन आपको दिए गए हैं, ठीक है ना। तो साइन थीटा की वैल्यू अपन निकाल लेते हैं। तो साइन थीटा इक्वल टू कितना बनेगा, साइन ऑफ 90 डिग्री, और साइन 90 डिग्री कितना होता है, वन। अब जो हमारे पास ऑप्शन दिए गए हैं वन बाई वन हम उन ऑप्शन में पुट करके देखेंगे। तो ऑप्शन नंबर जो ए हमारे पास दिया गया है वो है k plus one upon k minus one into sine phi. आइए देखते हैं तो k की वैल्यू कितनी निकली है इसमें पुट करके। k की वैल्यू है three plus one upon three minus one into sine phi कितने डिग्री है, फाई हमारे पास में है थर्टी डिग्री, ठीक है। तो पुट करके देखता हूँ, ऊपर थ्री प्लस वन हो गया फोर और नीचे थ्री माइनस वन हो गया टू इंटू साइन थर्टी हो गया वन बाई टू। हम्म, तो k plus one upon k minus one, तो यहाँ पे क्या हो गया, टू टू ज़ा फोर, फोर से फोर क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो आंसर तो मैच कर गया। अब दूसरा ऑप्शन लेकर के देखता हूँ। पहले मैंने क्या लिया है, k की वैल्यू थ्री प्लस वन, अब बी ऑप्शन लेकर के देखता हूँ। तो बी ऑप्शन मेरे पास कितना है, बी ऑप्शन मेरे पास है k minus one upon k plus one multiply by k minus one into k plus one multiply by sine phi, sine phi. तो k की वैल्यू हमने क्या ली है, k की वैल्यू हमने ली है थ्री माइनस वन, नीचे three plus one into sine phi यानी कि साइन थर्टी डिग्री, ठीक है। थ्री माइनस वन का मतलब टू हो गया और थ्री प्लस वन का मतलब कितना हो गया है यहाँ पे, थ्री प्लस वन हो गया है four, multiply by sine thirty degree यानी कि वन अपॉन टू। एक मिनट, ये गलत क्यों हो रहा भाई, हमारा आंसर तो बी आया इस तरीके से, बट इसमें हमारी शॉर्ट ट्रिक से आंसर मैच नहीं हो रहा है। एक मिनट, आंसर कहीं मैंने गलत तो नहीं लिख दिया है ए और बी की जगह। एक सेकंड, एक सेकंड, एक second. Sine phi is equal to ऊपर k plus one upon k minus one, तो alpha plus beta is equal to theta and alpha minus beta is equal to phi, right. तो sine theta upon sine phi is equal to this, okay. और हमसे पूछी गई है साइन थीटा की वैल्यू, मैंने निकाल दी है साइन फाई की वैल्यू। यस, ये गलती हुई है। देखिए हमसे साइन थीटा की वैल्यू पूछी गई है और मैंने निकाल दी आपके सामने साइन फाई की वैल्यू। तो मेरे मुझे साइन थीटा की वैल्यू निकालनी थी, तो ये एक्सप्रेशन मैं पूरा पूरा हटा देता हूँ क्योंकि ये एक्सप्रेशन मेरे किसी काम का अब नहीं है। थोड़ी सी मिस्टेक यहाँ पे हुई है जिसकी वजह से आंसर हमारा इनकरेक्ट हो रहा है।
तो देखिए अब इस गलती को सुधार लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे हमें किसकी वैल्यू चाहिए, साइन थीटा की। तो sine theta is equal to K plus one upon K minus one sine phi. तो ये वैल्यू हमें चाहिए थी साइन थीटा की। तो के प्लस वन अपॉन के माइनस वन साइन फाई, इसको जो गलत था उसको सही कर दें, ये गलत ऑप्शन था। करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ए, के प्लस वन अपॉन के माइनस वन साइन फाई। और शॉर्ट ट्रिक से आपने पुट किया था तो पहला ऑप्शन हमारा सही आ गया था, जो कि कितना आ गया था अपने पास में, वन आया था। और वन आना भी चाहिए क्योंकि साइन नाइन्टी की वैल्यू कितनी है, वन है। तो शॉर्ट ट्रिक से बहुत जल्दी इस क्वेश्चन को हमने कर लिया। आपने ये चीज़ सीख ली कि शॉर्ट ट्रिक का उपयोग बहुत जल्दी हमारे आंसर को ला देता है। नोट करिए
सर स्क्रीन नहीं दिख रही कुछ।
स्क्रीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन पत्ते बारी बारी से, तीन पत्ते बारी बारी से पुनर्स्थापन के साथ निकाले जाते हैं। तो मतलब आपके पास 52 कार्ड हैं और 52 कार्ड में से आप तीन पत्ते, एक पत्ता निकालो फिर उसको वापस पुट कर दो, पुनर्स्थापन मतलब विद रिप्लेसमेंट, वापस पुट कर दो, फिर दूसरा पत्ता निकालो, फिर तीसरा पत्ता निकालो। तो तीन पत्ते आपने निकाले हैं, आपको प्रोबेबिलिटी निकालना है। प्रोबेबिलिटी निकालना है कितने, दो इक्के, दो इक्के और एक बादशाह। तो दो इक्के और एक बादशाह निकालने की प्रोबेबिलिटी बताइए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, एकदम रद्दी टाइप का क्वेश्चन है। तो दो इक्के और एक बादशाह, मतलब आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है। पहला निकालेंगे इक्का, फिर निकालेंगे किंग नंबर वन और फिर निकालेंगे किंग नंबर टू, और ये काम आपको लगातार करना है। तो चलिए कैसे निकालते हैं। तो पहले अपन ने इक्का निकाला, तो टोटल कितने इक्के होते हैं, फोर। तो चार में से एक इक्का four C one upon fifty two C one multiply by, फिर आपने रिप्लेस कर दिया, मतलब कार्ड वापस दे दिया। तो कार्ड जैसे आपने वापस दे दिया तो अब आपके फिर से बावन पत्ते हो गए। तो अब आपको किंग निकालना है, तो किंग कितने निकलेंगे, किंग होते हैं चार सी वन, ठीक है ना, आउट ऑफ कितना, फिफ्टी टू सी वन। फिर वापस कर दिया तो फिर से बावन पत्ते हो गए। फिर एक और किंग निकालना है तो four C one upon fifty two C one, तो आंसर कितना आएगा, four by fifty two, four by fifty two, four by fifty two. तो ये हो गया एक बटे तेरह, एक बटे तेरह और ये भी हो गया एक बटे तेरह, ठीक है ना। तो आंसर इसका हो जाएगा वन बाई थर्टीन का होल क्यूब। किसी का डाउट है तो प्लीज़ welcome, doubt बताइए।
सर
हाँ इक्के दो निकाले हैं। देखो एक नहीं, इक्के दो नहीं निकाले बेटा, राजा दो निकला है, लिखा तो है। इक्का एक है, किंग दो हैं। ओहो हो, सो सॉरी बेटा, ये मेरे से गलती हुई है। देखो आपने बिल्कुल सही पहचाना, यहाँ पे दो इक्के नहीं थे, एक राजा है और सॉरी एक, एक इक्का है और दो राजा है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या था, एक इक्का और दो राजा, इक्का और दो राजा, जी हाँ दो राजा थे, ठीक है ना। अच्छा, अगर आप कहें इसमें कि दो इक्के निकालें और एक राजा निकालें तो भी प्रोबेबिलिटी वही आएगी, क्योंकि इक्के भी चार होते हैं और राजा भी चार होते हैं। तो यदि गलती से गलत भी होता है क्वेश्चन तो फिलहाल आंसर सही हो जाता, बट ऐसा नहीं करना चाहिए। तो यदि आपका मैं क्वेश्चन कह दूं कि सर इक्के दो हैं, तो एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। देखिए प्रोबेबिलिटी निकालना है, प्रायिकता निकालना है, दो इक्के और एक राजा, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी पहला इक्का, ये काम हो गया, फिर इसके बाद प्रोबेबिलिटी दूसरा इक्का, फिर प्रोबेबिलिटी पहला राजा, ठीक है ना। तो टोटल इक्के कितने होते हैं, चार, four C one upon fifty two C one. क्योंकि हमने कार्ड वापस रख दिया है तो प्रभाव नहीं पड़ेगा, तो फिर से चार इक्के हो गए अपॉन फिफ्टी टू सी वन, और फिर कितना आ जाएगा, चार पत्ते होते हैं किंग के upon fifty two C one. But यदि यहीं पर हम पत्ते वापस ना रखें तो प्रोबेबिलिटी बदलती जाएगी। तो यदि हम पत्ते वापस ना रखें तो पहला इक्का खींचने की प्रोबेबिलिटी, इसको क्या लिखेंगे, बिना प्रतिस्थापन के, मतलब अगर आप रिप्लेसमेंट नहीं कर रहे हो, in English it is called without replacement. अगर आप रिप्लेसमेंट नहीं कर रहे हैं तो पहली प्रोबेबिलिटी देखिए P A one into P A two into P K one, तो ये देखिए क्या हो जाएगा, पी ए वन कितना हो जाएगा, four C one upon fifty two C one. अब एक इक्का आपने जेब में डाल दिया है तो कितने इक्के बच गए, तीन, और नीचे कितने कार्ड बन गए, फिफ्टी वन सी वन। अब इसके बाद इक्का कितने, सॉरी किंग निकालना है तो किंग कितने होंगे, चार, तो चार में से एक किंग, बट नीचे कितने पत्ते बचे हैं, पचास, पचास में से एक, तो प्रोबेबिलिटी कितनी आएगी, four upon fifty two into three upon fifty one into four upon fifty. तो ये आंसर इसका बदल जाएगा। डन,
Done sir.
Okay good. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, फ्लैट कक्षा ग्यारहवीं का बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन है अगर x और y दो समुच्चय हैं तो आपको बताना है x intersection y union x dash, y union x dash क्या होगा, y union x dash. एक मिनट, डैश किधर लगा हुआ है मैं जरा देख लूं।
हम्म ऊपर लगा हुआ है। Y यूनियन x का होल डैश क्या होगा बताइए। ऑप्शन ए है x होगा, बी है y होगा, सी है फाई होगा और डी है इनमें से कोई नहीं। तो x intersection y union x dash, x के साथ इंटरसेक्शन करना है y और x डैश का। चलिए बताइए क्या होगा।
Five.
y
Five.
Phi कह रहे हैं। चलिए बिल्कुल सही जवाब है, very good, right answer, correct answer phi है। तो इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, देखो दो तरीके सॉल्व हो सकता है। एक तो वेन डायग्राम से। वेन डायग्राम से क्या कह रहा है, इसको यदि सही तरीके से लिख लो तो ये है x intersection x union y का कॉम्प्लीमेंट, मतलब x का कॉमन पार्ट किसके साथ, x यूनियन y के ना होने के साथ। तो भाई x यूनियन y का ना होना और उसके साथ x का कॉमन, तो यदि डायग्राम में बनाया जाए तो ये x है और ये y है, और x और y का ना होना जो होगा वो ये कहलाएगा। और अब देखा जाए कि x और y के ना होने के साथ x का कॉमन एरिया कौन सा है, कुछ भी नहीं है, तो आंसर इसका क्या आ जाएगा, यहीं से देख करके फाई आ जाएगा। चलो ऐसे नहीं करना है तो एक और तरीका है, डिमॉर्गन्स लॉ से इसको ओपन कर दो, तो x intersection x bar intersection y bar, ठीक है ना। अब इसको खोल दीजिए रूल से, तो क्या हो जाएगा, x intersection x bar, okay, और x इंटरसेक्शन x बार और इंटरसेक्शन y बार। कौन सा रूल लगा दिया है, एसोसिएटिव रूल। दो को साथ में कर लो और एक को किनारे कर दो, साहचर्य नियम। कौन सा नियम, साहचर्य नियम, ठीक ना। क्या रूल होता है देख लो, यहां पे लिख देता हूं कि A intersection B intersection C बराबर ए और बी को साथ में ले लो और सी को बाहर कर दो। तो x इंटरसेक्शन x बार ये कितना हो गया भाई, फाई हो गया, और फाई इंटरसेक्शन वाई बार, तो किसी भी एलिमेंट का फाई के साथ कॉमन क्या आता है, फाई ही तो आता है, तो आंसर इसका कितना होगा, फाई। डन।
Done sir.
चलिए अगला सवाल, बाइनोमियल थ्योरम द्विपद प्रमेय से अगला सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपके पास कोई थ्योरम है, कोई प्र-, प्रसार है, वन प्लस एक्स की power two n plus two, one plus x की power two n plus two के विस्तार में आपको बताना है सबसे बड़ा गुणांक, या उसी को बोलते हैं महत्तम गुणांक क्या होगा। ओके, महत्तम गुणांक क्या होगा। तो देखिए आप जानते हैं कि वन प्लस एक्स की पावर एन के प्रसार में जो महत्तम पद होता है महत्तम गुणांक जो होता है क्या होता है? वो मध्य पद का गुणांक होता है। किसका गुणांक होता है? मध्य पद का गुणांक। आप देख सकते हैं, जैसे आपके पास मान लीजिए है, आपके पास इक्वेशन है आपके पास में वन प्लस एक्स की पावर टू ले लो, ओके, टू ले लिया तो क्या बनता है देखिए यहाँ पे ए, ए सॉरी वन का square one plus two into x और प्लस वन, तो ये महत्तम गुणांक कौन सा आया? बीच वाला। तो अब हमको निकालना है महत्तम पद कौन सा होता है? मध्य पद। तो अब हमको इसका मध्य पद निकालना है, किसका? वन प्लस एक्स की power two n plus two का मध्य पद। तो वन प्लस एक्स की power two n plus two का मध्य पद निकालना है। तो मध्य पद कैसे निकलेगा? देखो जी, मध्य पद के लिए सबसे पहले कुल पद निकालो, कुल पद। तो द्विपद प्रमेय में कुल पद हमेशा कितना होता है? घात से एक ज्यादा। तो भैया two n plus two plus one मतलब कितने पद हो गए? Two n plus three. Two n plus three हो गए कुल पद। कैसा है? विषम है। और अगर कुल पद विषम हो, कुल पद विषम हो तो मध्य पद क्या होता है? मध्य पद होता है उस समय कुल पद प्लस एक बटे दो, ये होता है इसका मध्य पद, ठीक ना। इसका जो मध्यमा पद होता है वो कुल पद प्लस एक बटे दोवां पद जो होता है इसका मध्य पद होता है। तो यहाँ पर कुल पद कितना आया है? Two n plus three, two n plus three plus एक कर दो अपॉन दो, यानी two n plus four upon two, ठीक है ना। इसका पद जो हो गया वो हो गया two n plus four upon two, two common ले लो। अमन बैरागी क्लास में जुड़ गए? बोलेगा नहीं अमन,
Yes sir.
कल क्लास से क्यों लेफ्ट होते हो फिर? ये देखो जुड़ने के बाद लेफ्ट क्यों होते हो, क्या चक्कर है? समझ में नहीं आता तो बताओ ना कि नहीं समझ में आ रहा है।
Sir
नहीं लेफ्ट होना है तो तमाशा करने के लिए जुड़ा मत करो। क्या माहौल देखने आते हो कौन कौन जुड़ा है?
नहीं सर।
अब मैं सबको इनको डांट लगाऊँगा जितने लोग ये आ करके जुड़ के छोड़ के जाते हैं। भाई माहौल देखने मत आओ, नहीं पढ़ना है तो मत आओ, कोई दिक्कत नहीं है, मगर जो लोग भी आते हो फिर वो सपोर्ट करो और क्लास के एंड तक बने रहो। पढ़ने का मूड है तभी क्लास से जुड़ा करो, ये थोड़ी ना टीवी का चैनल बदल दिया चल रहा है कोई, है ना, ऐसा नहीं है।
तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, two n plus two common ले लिया मैंने, तो मतलब n plus two th term, n plus दोवां पद इसका जो है मध्य पद बनेगा, ठीक है ना। तो इसका कौन सा पद बनेगा, एन प्लस दोवां पद। तो देखिए अब इसका निकालते हैं, एन प्लस दोवें पद का गुणांक निकालने। तो हमारे पास प्रसार क्या है, हमारे पास जो एक्सपेंशन है वो है वन प्लस एक्स की power two n plus two, और जो इसका मध्य पद आया है कौन सा आया है, एन प्लस टूवां पद, यस, तो एन प्लस टूवां पद, हम्म, ये इसका मध्य पद है। कह रहा था सबसे बड़ा गुणांक, मतलब हमको एन प्लस टूवें पद का गुणांक चाहिए। तो टी एन प्लस टू कैसे लिखा जाएगा, T n plus one plus one. अब फॉर्मूला लगाइए आर प्लस वन वाला, क्या होता है एन सी आर, लिख देता हूं आपके लिए एक बार फिर से। T R plus one equal to होता है एन सी आर ए की power n minus R B की पावर are. तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, two n plus two C n plus one, है ना, ये इसका गुणांक आएगा। तो आंसर कितना होगा, two n plus two C n plus one. तो इसको हल कर दीजिए, क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा फैक्टोरियल एन यानी कि factorial two n plus two factorial r factorial n plus one और एन माइनस आर मतलब ऊपर है टू एन प्लस वन और माइनस एन माइनस का वन, तो ऊपर है टू एन प्लस टू का फैक्टोरियल, नीचे है एन प्लस वन का फैक्टोरियल, और टू एन में से एन गए तो हो गया एन, और क्या हो रहा भाई एन माइनस वन हो जाएगा ना, तो, तो यहाँ पे केवल बचेगा टू एन में से एन गए और वन से वन क्या हो जाएगा, ओ यहाँ पे टू था तभी तो आंसर मैच नहीं हो रहा है, दो में से एक जाएगा तो एक आएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा टू एन प्लस टू और यहाँ पर एन प्लस वन का स्क्वायर, जो कि ऑप्शन में मैच कर रहा है, मेरे पास ऑप्शंस हैं एन प्लस वन का स्क्वायर, करेक्ट आंसर यही है। तो देखो मध्य पद कभी भी निकालना हो या महत्तम पद निकालना हो तो महत्तम पद निकालने के लिए ये पता करो कि भाई मध्य पद कौन सा होगा, ठीक है ना, ये पता करा करिए कि इसका मध्य पद जो होगा वो कौन सा होगा। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल डोमेन एंड रेंज के कंसेप्ट का है, फलन का है। क्वेश्चन देखिए, एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। कह रहा है यदि x वास्तविक है, लो पहली धमकी है कि x क्या है, रियल नंबर है, x वास्तविक है और k का मान आपको दिया गया है, k का मान आपको दिया गया है x square minus x plus one और x square plus x plus one, ये k का मान दिया गया है। तो कह रहा है कि यदि इसकी वैल्यू k है तो आपको बताना है कि k का मान कहाँ से कहाँ लाई करेगा। ऑप्शन देख लो भाई साहब, k के ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन में लिख देता हूँ आप लोग को थोड़ा इंटरेस्ट आ जाएगा। ऑप्शन है k की वैल्यू वन बाई थ्री से लेकर के थ्री तक। ऑप्शन बी है k की वैल्यू ग्रेटर देन और equal to three. Option number C है k की वैल्यू लेस देन और equal to one by three, and option number D है नन ऑफ these. तो बताना है कि k का मान कहाँ से कहाँ तक आपको लाई करेगा, ये बताना है। चलिए देखते हैं। तो कुल मिला के क्या है, k की हमको रेंज फाइंड करनी है, क्योंकि ये वैल्यू क्या है, आउटपुट है, इसका आउटपुट है मतलब हमें रेंज फाइंड करनी है। चलो सॉल्व करते हैं इसको। तो k की वैल्यू लिख लेता हूं मैं। तो जो k की वैल्यू है, k equals to x square minus x plus one divided by x square plus x plus one, और जहां कह रहा कि x real है तो k को मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो गया k x square plus k x plus k equal to x square minus x plus one. अब इसको इधर ले जाइए तो ये हो जाएगा k x square minus x square plus k x और प्लस का x plus k minus one equal to zero. X square common लो, यहाँ कितना आएगा k minus one plus x common लिया के प्लस वन और प्लस के माइनस वन, चलिए इक्वल टू जीरो। ये क्या है, ये x में वर्ग समीकरण है, x में क्या है, वर्ग समीकरण। और क्या बोला गया भाई साहब कि x real है, मतलब हल क्या आ रहा है, रियल सोल्यूशन आ रहा है, x के हल आ रहे हैं रियल, वास्तविक। तो वास्तविक हल आने की कंडीशन क्या होती है, d ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, मतलब b square minus four a c greater than और इक्वल टू जीरो। डी का मान कितना होता है, b square minus four a c होता है, तो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। चलो सॉल्व करो। मतलब ऐसे क्वेश्चन तो आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे हर एग्जाम में, बहुत कॉमन क्वेश्चन है। तो b square minus four a c greater than equal to zero, तो बी स्क्वायर मतलब कितना, के प्लस वन का square minus four into a मतलब के माइनस वन और c into k minus one greater than और इक्वल टू जीरो। ठीक है, के प्लस वन का square k square plus two k plus one और माइनस फोर, एक सेकेंड पहले इसको मल्टीप्लाई कर दूं तो ये हो गया k square minus two k plus one greater than और इक्वल टू जीरो, तो ये हो गया के स्क्वायर, हम्म ठीक है, k square plus two k plus one minus four k square plus eight k और माइनस का फोर। ठीक है, हरी साहू अभी तुम जुड़े थे ना?
यस सर, वो नेट इशू आ रहा है बार बार।
ठीक है, तभी जुड़ा करो बेटा जब क्लास को रेगुलर लेना हो और पूरी क्लास करनी हो, ठीक है ना।
Yes sir.
हाँ, तो minus four greater than और इक्वल टू जीरो, तो के स्क्वायर माइनस फोर के स्क्वायर हो गया बेटा माइनस थ्री के स्क्वायर, एट के प्लस टू के कितना हो जाएगा टेन के, ओके प्लस का टेन के और एक माइनस चार मतलब माइनस तीन ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। अब माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर दो इक्वेशन में तो अच्छा दिखेगा ये, थ्री के स्क्वायर माइनस टेन के प्लस थ्री ये हो गया लेस देन और इक्वल टू जीरो। अब हमको इस आसामिका को हल करना है, तो चलिए हल करते हैं। तो क्या हो जाएगा, गुणा करने पर नौ आए और जोड़ करने पर माइनस दस, तो थ्री के स्क्वायर माइनस नाइन के माइनस के प्लस थ्री लेस देन और इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से थ्री के कॉमन ले लिया मैंने, तो कितना बच गया के माइनस थ्री, और माइनस वन कॉमन लिया तो के माइनस थ्री लेस देन और इक्वल टू जीरो, तो के माइनस थ्री के माइनस वन लेस देन और इक्वल टू जीरो। चलिए अब इसको आगे हमको सॉल्व करना है, किस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। के माइनस थ्री के माइनस वन लेस देन और इक्वल टू जीरो, ये आपके लिए देखने वाली बात है। चलिए तो के माइनस थ्री के माइनस वन लेस देन और इक्वल टू जीरो, तो सबसे पहले देखिए कि ये जीरो कहाँ पे हो रहा है। ओके, तो के minus three equal to zero, this means के equal to three and के माइनस वन इक्वल टू जीरो यानी के इक्वल टू वन। तो एक नंबर लाइन बनाइए, पहले क्या आएगा, पहले वन आएगा और फिर बाद में क्या आएगा, थ्री आएगा। इक्वालिटी लगी हुई है इसलिए इनको डार्क कर दो, तो वन पे डार्क किया, थ्री पे डार्क किया, ठीक है। अब तीन से कोई बड़ा नंबर ले लो, तीन से कोई बड़ा नंबर, तो तीन से कोई बड़ा नंबर क्या होता है, चार। तो यहाँ पे पुट करो किसमें, एक्सप्रेशन में आपके पास के माइनस थ्री और के माइनस वन, तो चार पुट करो तो चार में से तीन का कितना हुआ एक, और चार माइनस एक कितना हुआ तीन, तो क्या आ रहा है, धनात्मक आ रहा है, पॉजिटिव। तो इस तरफ के नंबर क्या होंगे, पॉजिटिव, इस तरफ के नंबर क्या होंगे, निगेटिव। और इस तरफ के नंबर अगर आप फिर पुट करोगे वन से छोटे, तो पुट करके देख लो वो भी पॉजिटिव हो जाएँगे। तो हमें क्या चाहिए था, हमें लेस देन जीरो वाले प्रोडक्ट चाहिए थे, लेस देन जीरो वाले नंबर के, ऐसे नंबर जो आंसर लेस देन जीरो देंगे। तो लेस देन जीरो, एक मिनट कोई मिस्टेक हो रही है हमसे यहाँ पे, यस मिस्टेक ये हुई है कि यहाँ पे हमने k माइनस वन लिख दिया है, हमें यहाँ पे लिखना था थ्री के माइनस वन। ध्यान से देखो k माइनस थ्री है और ये थ्री छूट गया था, थ्री के माइनस वन, ओके। तो ये हो जाएगा कितना, वन बाई थ्री, चलो वन बाई थ्री, तो ये हो गया कितना, वन बाई थ्री। हाँ ठीक है, बस अब बाकी सब कुछ ठीक है। तो ये पॉजिटिव आएगा, ये पॉजिटिव आएगा, ये निगेटिव आएगा। तो हमें क्या चाहिए, less than zero, less than zero मतलब निगेटिव। तो निगेटिव के लिए हमारे पास इंटरवल क्या बनेगा, के की वैल्यू जो होगी वन अपॉन थ्री से लेके थ्री के बीच में। तो answer k is between one upon three to three. चलिए देखते हैं आंसर में one upon three to three कौन सा था अपना। So correct answer is first option is correct answer, one upon three to three. तो इस तरीके से हम के की वैल्यूज़ भी निकाल लेते हैं। चलिए दो मिनट का ब्रेक दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्किल से, वृत्त से उठा रहा हूं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है आपके पास में कि वृत्त x माइनस सेवन का स्क्वायर, आपके पास एक वृत्त दिया है x माइनस सेवन का square plus y minus one का square equal to twenty five. ये है x माइनस सेवन का square, y minus sorry y plus one है इक्वल टू ट्वेंटी फाइव पर मूल बिंदु से डाली गई स्पर्शियों के बीच का कोण, पर मूल बिंदु से डाली गई स्पर्शी के बीच का कोण। बहुत अच्छा सवाल, NDA का फेवरेट क्वेश्चन है ये। आइए देखिए कैसे करते हैं। तो हमारे पास क्या है एक भाई, हमारे पास ये है एक सम, एक वृत्त बना हुआ है। तो हम एक वृत्त यहाँ पर आपके लिए बनाए लेते हैं और फिर उस पर हम जो है स्पर्शी खींचेंगे। तो ये हमारे पास में एक वृत्त बन गया जी, ठीक है, ये वृत्त हमारे पास बन गया है। अब इस पर हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर रहे हैं, एक हमको लाइन बनाना है। तो देखिए एक लाइन हमने ये बनाई, ये ड्रॉ कर दी, ठीक है, और एक और लाइन हम इस पे ड्रॉ किए देते हैं इसी पॉइंट से, क्योंकि स्पर्श रेखा बनानी है। ये लीजिए, आई होप आपको ये लाइन दिख रही होंगी, विजिबल है लाइन भाई?
Yes sir.
ओके, हाँ
Sir.
ओके। तो देखिए यहाँ पर दो लाइनें हैं और वृत्त का समीकरण आपको क्या दिया गया है, x माइनस सेवन का स्क्वायर वाई प्लस वन का स्क्वायर। तो आप जानते हैं वृत्त के समीकरण का केस क्या होता है, x minus h square plus y minus k का स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर. तो यहाँ पर इसका जो केंद्र होगा वो केंद्र कितना बन गया, केंद्र बन गया सात कॉमा एक, सात कॉमा माइनस एक, sorry seven comma minus one इसका केंद्र बन गया है, ठीक है। और आपको बताना है कि मूल बिंदु, मूल बिंदु कहाँ बैठा है, जीरो कॉमा जीरो से खींची गई स्पर्शी के बीच का कोण, मूल बिंदु से डाली गई स्पर्शी के बीच का कोण। आपको यहाँ से दोनों कोण को, ये दोनों रेखाओं के बीच का कोण निकालना है। तो आइए कैसे निकालते हैं देखिए। तो यहाँ से यहाँ तक तो भाई साहब इसकी क्या हो गई, ये हो गई इसकी त्रिज्या, और ये कितनी दी गई है, पाँच। अगर मैं इसको यहाँ से यहाँ मिला दूं तो ये कोण मेरे पास आ जाएगा अल्फा।
और इस बिंदु से लेके इस बिंदु तक की दूरी मैं ज्ञात कर लूँ बिंदु दूरी का सूत्र लगा के, तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट सात माइनस एक का स्क्वायर यानी कि उनचास, ओके, और एक माइनस जीरो का स्क्वायर यानी कि एक ही हो जाएगा, तो मतलब हो गया भाई साहब कितना, रूट पचास, और रूट पचास मतलब पच्चीस गुणे दो मतलब फाइव रूट टू लो, तो ये कितना आ गया फाइव रूट टू। अब यदि इसके लिए देखा जाए तो ये एंगल होता है नाइन्टी डिग्री, ये हो गया इस कोण के लिए, ये हो गया लंब और ये हो गया कर्ण, ठीक है ना, क्योंकि समकोण के सामने की भुजा को क्या बोलते हैं, कर्ण यानी कि हाइपोटेनस, और कोण के सामने की भुजा को क्या बोलते हैं, लंब। तो हमको कोण कौन देगा, साइन थीटा। तो मैं साइन अल्फा इक्वल टू लगाता हूँ लंब बटे कर्ण, तो लंब है भाई साहब पाँच और कर्ण है पाँच रूट टू, तो पाँच से पाँच कैंसिल, साइन अल्फा बराबर हो गया कितना, वन अपॉन रूट टू, तो साइन अल्फा बराबर साइन फोर्टी फाइव, साइन से साइन कैंसिल, कोण कितना आ गया फोर्टी फाइव डिग्री, परंतु ये आधा कोण आया है, हमको चाहिए क्योंकि ऊपर अल्फा है तो नीचे भी अल्फा होगा, तो टोटल कोण कितना हो जाएगा नब्बे डिग्री। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको अच्छे से समझ में आया होगा ये सवाल। क्लियर है? क्वेश्चन है, if sine alpha plus sine beta equal to two, sine alpha plus sine beta equals to two बोला गया है, तो देखिए आपसे बोला गया है कि उस समय cos square alpha plus cos square beta का मान क्या होगा। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना है। कभी आपको दिखे कि इसकी वैल्यू टू आ रही है तो आप समझ जाइए कि दोनों मैक्सिमम केस पे ये भी वन रहा होगा और ये भी वन रहा होगा, ठीक है ना। तो ये भी वन है और ये भी आपके पास में कितना है, वन है। तो वन कब मिलता है, साइन की वैल्यू अधिकतम वन मिलती है जब कितना होता है, अल्फा इक्वल टू नाइन्टी डिग्री और ये बीटा इक्वल टू कितने डिग्री, नाइन्टी डिग्री। तो दोनों नाइन्टी नाइन्टी रहेंगे तब ये अधिकतम मान इसका दो मिला होगा। तो अब यहाँ पर इसकी वैल्यू पुट करनी है तो कॉस स्क्वायर नाइन्टी पुट कर दीजिए, तो कॉस स्क्वायर नाइन्टी कितना हो जाएगा, जीरो, और कॉस स्क्वायर नाइन्टी जीरो हो जाएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा, जीरो। तो इस तरीके के क्वेश्चन को पहचानना जो है बहुत आसान है कि कभी भी आपके पास में, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपके पास में कोई क्वेश्चन आया है कि sine alpha plus sine beta plus sine gamma, तीन एंगल हैं और आपके पास दिया गया है थ्री, और आपसे बोला गया है cos alpha into cos beta plus cos gamma find करो।
Okay, cos alpha plus cos beta into cos gamma. तो आपको समझ जाना चाहिए क्योंकि ये वैल्यू थ्री है मतलब ये वन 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 रहा होगा, और इसके अलावा कोई चॉइस नहीं है क्योंकि साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू ही वन होती है। ओके, तो इससे ज़्यादा तो कुछ हो नहीं सकता, तो ये वन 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 रहा होगा। तो वन कब होता है, जब थीटा इक्वल टू कितनी डिग्री, नाइन्टी, मतलब यहाँ अल्फा भी नाइन्टी, बीटा भी नाइन्टी, गामा भी नाइन्टी। तो सॉल्व करेंगे तो cos alpha zero, cos beta भी ज़ीरो, कॉस गामा भी ज़ीरो, इसका आंसर कितना आएगा, ज़ीरो। बोलिए सभी लोग समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, बहुत इजी सा कंसेप्ट है। If x to the power n equal to a to the power m cos की power four theta and y to the power n equal to b to the power m sine four theta, ये दिया गया है। तो आपको बताना है कि x और y में रिलेशनशिप आपको बना के लाना है, ठीक ना। तो x तथा y में संबंध स्थापित कीजिए, x तथा y में संबंध आपको स्थापित करना है। तो चलिए देखिए कैसे स्थापित करेंगे। इसका सबसे बढ़िया तरीका मैं आपको बताता हूँ, बहुत ही आराम से हो जाएगा क्वेश्चन ये। देखिए x की पावर n के नीचे a की पावर m लेके जाइए और ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपके पास cos की पावर फोर थीटा। इसी तरीके से y की पावर n के नीचे b की पावर n लेके जाइए, ये बन जाएगा आपके पास कितना, sin की पावर फोर थीटा। अब क्या करिए, यहाँ भी कर दीजिए पावर वन बाई टू और यहाँ भी पावर वन बाई टू, दोनों तरफ आपने हाफ पावर ले ली है। हाफ पावर मतलब स्क्वायर रूट एक तरीके से। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा x की power n by two upon a की पावर m by two, और दो से कट जाएगा चार, कितने बार हो गया दो, तो ये हो गया कॉस स्क्वायर थीटा, और y की पावर n upon b की पावर n, ये भी टू टू कर दिया आपने, दो बार इसको भी बांट दिया वन बाई टू और वन बाई टू, तो ये भी हो गया equal to sine square theta. अब दोनों को ऐड कर दीजिए, sine square theta plus cos square theta, आप जानते हैं कितना होता है वन, तो यहाँ पे कॉस साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू और कॉस स्क्वायर थीटा ऐड कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ पे आएगा x की power n by two upon a की पावर m by two, और यहाँ पे आएगा साइन की जगह y की power n by two upon, sorry n by two है, अपॉन b की power m by two equal to one, और यही आपका समीकरण है x और y की फॉर्म में इसका। नोट कर लीजिए। चलिए डन, क्लियर है सबको?
Done sir.
Okay, अगला क्वेश्चन लिखिए। अगला क्वेश्चन है if tan theta minus cot theta equal to seven, तो आपको बताना है कि tan cube theta minus cot cube theta की वैल्यू क्या होगी? ऑप्शन है आपके 250, 354, 345, 343 और 364। ये आपके सामने ऑप्शंस दिए गए हैं। बताइए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। Tan theta minus cot theta equal to seven है, तो tan cube theta minus cot cube theta की वैल्यू क्या हो जाएगी? नो प्रॉब्लम। चलिए आइए देखते हैं इसका सोल्यूशन कैसे करेंगे। तो आपके पास में जो है ये a cube minus b cube की स्ट्रक्चर में पूछा जा रहा है और ए माइनस बी का फॉर्मूला दिया गया है। तो हम याद करेंगे ए माइनस बी का होल क्यूब क्या होता है, ये होता है ए माइनस बी का whole cube equal to a minus b cube और minus three a b bracket में ए माइनस बी। ये हमारी हेल्प करेगा। तो कैसे हेल्प करेगा देखिए, इसको मैं लिख सकता हूँ ए की जगह tan theta minus cot theta का whole cube equal to tan cube theta minus cot cube theta, जो मेरे को चाहिए है, माइनस थ्री, ए की जगह कौन खेल रहा है टेन थीटा, बी की जगह कौन खेल रहा है कॉट थीटा, और ब्रैकेट में ए माइनस बी मतलब tan theta minus cot theta. ये थोड़े से ऑब्जर्वेशंस हमको तगड़े करने पड़ते हैं, क्वेश्चन देख के ही अंदाज लगाना पड़ता है कि ये हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे इसमें क्या लगा देंगे, A, a cube minus b cube, but वो फंस जाएँगे, क्योंकि a cube minus b cube का फार्मूला होता है ए माइनस बी ब्रैकेट में a square plus a b plus b square. तो ये तो चलो निपट लोगे, इसके साथ भी निपट लोगे, but a square plus b square आपके सामने दिक्कत खड़ी कर देगा, इसलिए बेहतर है कि ये लगाओ। तो tan theta minus cot theta की वैल्यू कितनी है सेवन, तो सेवन का क्यूब इक्वल टू, ये तो अपन को चाहिए ही है, tan cube theta minus cot cube theta minus three into tan से कॉट क्या हो जाता है कैंसिल, तो थ्री इंटू वन और मल्टीप्लाई बाई कितना सेवन, तो ये कितना हो गया सात का क्यूब कितना होता है दो सौ तिरालीस होता है, two forty three equal to tan cube theta minus cot cube theta, और सात और तीन कितना हो गया भाई इक्कीस, तो इस तरफ इक्कीस को ऐड कर दो बेटर होगा। तो तीन और एक हो गया चार, है ना, सात का क्यूब दो सौ तिरालीस की तीन सौ तिरालीस, एक बार ट्रेस कर लेने दो मेरे को, उनचास गुणे चार, सात नाम तिरसठ की तीन हासिल आई छः, सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस और छः चौंतीस, तीन सौ तिरालीस होता भाई। तो यहाँ पे तीन सौ तिरालीस कर लो और इक्कीस जोड़ दो इसके साथ, तो तीन और एक चार, चार और दो छः और तीन सौ चौंसठ, तो करेक्ट आंसर कितना होगा इसका डी ऑप्शन तीन सौ चौंसठ। बोलो अब क्लियर है,
Yes sir. Yes.
नोट कर लो।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बहुत अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्या क्वेश्चन है, इसको बहुत अच्छे समझिएगा, जहाँ पे दिक्कत हो रोक के पूछिएगा। क्वेश्चन है, यदि, यदि को इंग्लिश में इफ बोलते हैं, if cos square theta plus two sine square theta plus three cos square theta plus four sine square theta up to up to up to up to कहते करते करते कितने 200 पद हैं, 200 पद, मतलब 200 पदों तक का योग आपको दिया गया है एक लाख पच्चीस, नहीं दस हजार पच्चीस। आपको इसके पदों का योग दिया गया है कितना, एक डबल जीरो पच्चीस, मतलब कि दस हजार पच्चीस। जहां पर थीटा क्या है, जहां पर थीटा न्यून कोण है, यानी कि एक्यूट एंगल है, न्यून कोण को एक्यूट एंगल बोलते हैं। जहां पर थीटा न्यून कोण है तो आपको पता लगाना है, किसका पता लगाना है कि sine theta minus cos theta क्या होगा। लो भाई, sine theta minus cos theta का मान आपको पता लगाना है कि sine theta minus cos theta क्या होगा। बहुत बड़ा क्वेश्चन है, थोड़ी सी इसमें मेहनत करनी पड़ेगी। आइए इसको मैं सॉल्व कराता हूँ। देखिए जरा, यहाँ पर टोटल 200 पद हैं और कुछ पद साइन के हैं और कुछ पद कॉस के हैं, मतलब 100 पद होंगे साइन वाले और 100 पद होंगे कॉस वाले। तो यदि मैं इनकी जोड़ी बना लूँ साइन वालों की और कॉस वालों की, तो देखो कैसी बनेगी। यहाँ पे मैंने कॉस स्क्वायर थीटा अलग कर लिया, तो देखो पहले पद का गुणांक 1 है, फिर कितना भाई साहब 3 है, फिर कितना आएगा 5 आएगा। इस तरीके से करते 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 इसके 100 पद यहाँ पे हो जाएंगे। कितने पद हो जाएंगे, 100 पद। अच्छी बात है। फिर इसके बाद देखो जी, ये साइन स्क्वायर थीटा है, तो साइन स्क्वायर थीटा के गुणांक अपने पास में, ठीक है ना, कितने हो जाएंगे। देखो पहला इसका गुणांक है 2, ठीक है, फिर कितना है 4।
सर।
हाँ बोलो
सर इसकी वीडियो रिकॉर्ड करके यूट्यूब में अपलोड करेंगे?
बेटा, हर क्लास की वीडियो यूट्यूब में अपलोड होती है।
सर वो एक्चुअली फ़ोन जमा होने लगे हैं हॉस्टल में, तो मैं जा रहा हूँ फ़ोन जमा करने।
हाँ जी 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 जी, कोई बात नहीं बेटा, रिकॉर्ड, हर क्लास रिकॉर्ड होती है और पहले के लेक्चर भी रिकॉर्ड हैं, आप लोग बस पढ़ो, हर चीज़ मैं आप लोग के लिए अवेलेबल कराऊंगा। तो 2 4 है, ये 6 है, up to dot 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 करके यहाँ पर कितने पद है भाई साहब, यहाँ पे भी 100 पद हैं, है ना, यहाँ पे भी 100 पद हैं।
प्रणाम सर।
तो क्योंकि 100 पद इसके, 100 पद इसके, टोटल हो गए 200 पद, और 200 पदों का योग कितना दिया गया है, 10,025।
One zero zero two five. लो अब इसको अपन हल करते हैं जी। तो कॉस स्क्वायर थीटा रहने दो, ये क्या बन रही है, एपी बन रही है, और एपी के सौ पदों का योग क्या होता है, N by two, two A plus N minus one into D. Formula लिख देता हूँ मैं, एपी के एन पदों का योग क्या होता है, S N equal to N by two bracket में two A plus N minus one into D. Okay, तो सौ पदों का योग लिखना है यहाँ पर ना हमको। चलो तो सौ पदों का योग लिखता हूँ मैं, कितना हो जाएगा, सौ बटे दो टू ए, पहला टर्म क्या है एक, तो two into one plus N minus one मतलब नाइन्टी नाइन, और डी कितना है टू है, बहुत बढ़िया, ब्रैकेट बंद, प्लस साइन स्क्वायर थीटा यहाँ पे कितना आ जाएगा, सौ बटे दो, पहला पद कितना है दो ए, तो दो गुणे दो हो गया, प्लस एन माइनस वन मतलब वही नाइन्टी नाइन, सौ माइनस वन इंटू डी कितना है टू, इक्वल टू दस हज़ार पच्चीस। चलो काटा कूटी कर दो, ऊपर से दो कॉमन ले लो, ये दो कॉमन आएगा, ये कैंसिल कर देगा, यहाँ से भी दो कॉमन आएगा, दो पद हैं, एक पद ये है एक पद ये है, कॉमन आके क्या कर देगा, दो कैंसिल कर देगा, तो यहाँ बच गया कितना कॉस स्क्वायर थीटा, और यहाँ कितना आ गया सौ। अच्छा निन्यानवे और एक कितना हो गया सौ, तो सौ गुणे सौ कितना हो गया दस हज़ार, ये हो गया दस हज़ार, बहुत बढ़िया, प्लस साइन स्क्वायर थीटा, ध्यान से ये देखो ये निन्यानवे है और ये प्लस में दो है, तो निन्यानवे और दो कितना हो गया एक सौ एक। ओके, निन्यानवे और दो कितना हो गया एक सौ एक, और एक सौ एक का सौ के साथ गुणा कर दिया तो एक सौ एक और डबल जीरो, ये लो बराबर कितना हो गया एक हजार दस हजार पच्चीस, ये हो गया दस हजार पच्चीस। अब इसको हल करना है, पहले आप लोग इसकी स्क्रीनशॉट ले लो आराम से, फिर सॉल्व करते हैं आगे, अभी दिल्ली दूर है। डन, समझ में आया, इतने में कोई डाउट है?
No.
ओके चलिए, तो अब इसके बाद देखिए यहाँ पे कितना आ चुका है, ये बन चुका है हमारे पास दस हजार कॉस स्क्वायर थीटा, और ये है दस हजार एक सौ साइन स्क्वायर थीटा बराबर दस हजार पच्चीस। बहुत बढ़िया जी। तो अब इसको क्या करो, देखो ये इसको लिखो दस हजार कॉस स्क्वायर थीटा, और दस हजार एक सौ का मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ दस हजार Sine square theta plus एक सौ साइन स्क्वायर थीटा, सौ साइन स्क्वायर थीटा लो इक्वल टू कितना हो गया दस हज़ार पच्चीस। ये इस, इस लाइन को समझना अच्छे से, ये वाली लाइन। ओके, क्या किया मैंने, दस हज़ार एक सौ को मैंने दो पार्ट में वो तोड़ दिया है, दस हज़ार सौ सॉरी दस हज़ार और एक सौ, क्योंकि दस हज़ार एक सौ रुपये हैं तो दस हज़ार रुपये और एक सौ रुपये, तो दस हज़ार एक सौ साइन स्क्वायर थीटा हो गया, दस हज़ार साइन स्क्वायर थीटा, एक सौ साइन स्क्वायर थीटा। इससे क्या हो जाएगा, इसमें आपकी लग जाएगी आइडेंटिटी, दस हज़ार कॉमन आ जाएगा और अंदर बन जाएगा cos square theta plus sine square theta, आप जानते ही हो, और ये हो जाएगा सौ sine square theta equal to कितना हो गया दस हज़ार पच्चीस। ठीक, अब ये देखिए इसमें आइडेंटिटी लग गई, ये कितना होता है one, cos square theta sine square theta होता है वन, तो वन का गुणा हो गया तो ये बच गया कितना दस हज़ार प्लस सौ sine square theta equal to दस हज़ार पच्चीस। चलिए तो अब यहाँ पे सौ साइन स्क्वायर थीटा बराबर दस हज़ार पच्चीस और माइनस का दस हज़ार, ये उधर जाएगा तो ये कितना हो जाएगा माइनस का दस हज़ार, तो लो कितना आ गया पच्चीस, किसके इक्वल आया है सौ साइन स्क्वायर थीटा के, ठीक है ना। तो सौ साइन स्क्वायर थीटा का मान कितना आ गया पच्चीस आ गया। सौ sine square theta equal to पच्चीस, तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर हो गया पच्चीस बटे सौ, यानी कि एक बटे चार। मैं इसको लिख सकता हूँ साइन स्क्वायर थीटा बराबर एक बटे दो का होल स्क्वायर, रूट ले लूँगा तो साइन थीटा बराबर हो जाएगा, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, plus minus one by two, तो साइन थीटा का मान। बट देखो क्वेश्चन ने क्या कहा है, थीटा एक्यूट एंगल है और एक्यूट एंगल में साइन थीटा क्या होता है, धनात्मक होता है, तो ऋणात्मक हम नहीं ले सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन ने कहा था थीटा न्यून कोण है, तो साइन थीटा का मान कितना आएगा एक बटे दो। थीटा की तलाश पूरी हुई, थीटा कितनी डिग्री, थर्टी डिग्री, थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री। अब थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री आ चुकी है तो हम अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन ने हमसे जो पूछा था, क्या पूछा था क्वेश्चन ने, ओके मैंने आपको क्वेश्चन में ये तो बताया है, हाँ ये लिखा है, ये क्वेश्चन ने पूछा है कि sine theta minus cos theta क्या होगा। यस ये है क्वेश्चन कि sine theta minus cos theta का मान क्या होगा। तो लियो भाई अपने पास कितना आ चुका है, थीटा थर्टी आ चुका है, तो हमको चाहिए कि इसकी value sine theta minus cos theta. तो भाई sine theta minus cos theta मतलब Sine thirty degree minus cos thirty degree, तो साइन थर्टी डिग्री कितना होता है one by two, cos thirty कितना होता है रूट थ्री बाई टू, तो इसका आंसर कितना आएगा, इसका आंसर आएगा one minus root three by two. Okay, इसका आंसर आएगा one minus root three by two. Note कर लीजिए। बोलो क्लियर है सभी को? क्वेश्चन लिखिए, इफ यदि sine square theta plus two cos square theta plus three sine square theta plus four cos square theta plus up to up to up to up to करते हुए कितने पद हैं, चालीस पद हैं। कितने पद हैं, चालीस पद हैं। तो इसका जो मान आ रहा है आपके पास में, इसका जो मान आपके पास में आ रहा है वो मान इसका सभी का जोड़ करके आ रहा है चार सौ पाँच, चार सौ पाँच। तो आपको बताना है कि find the value of tan theta, तो टेन थीटा का मान क्या होगा, तो टेन थीटा का मान आपको क्या होगा ये बताना है। चलिए बताइए टेन थीटा की वैल्यू क्या होगी। दीजिए दो मिनट अपने आप को सॉल्व कीजिए प्लीज, अपनी कॉपी में सॉल्व कीजिए। चलिए तो देखिए कैसे सोल्यूशन करेंगे, बिल्कुल पुराने क्वेश्चन के जैसे। साइन टोटल चालीस पद है, मतलब बीस होंगे साइन वाले और बीस होंगे कॉस वाले। तो sine square theta plus three sine square theta से लेकर के यहाँ तक हो गए बीस पद, और इसी तरीके से two cos square theta plus four cos square theta plus लेकर के हो गए बीस पद, क्योंकि चालीस पद हैं। तो साइन स्क्वायर थीटा का मैंने बनाया तो क्या हो जाएगा one three five up to twenty पद। अब मैं एक बात आपको बता दूं कि विषम पदों का योग होता है एन स्क्वायर, तो डायरेक्टली शॉर्ट ट्रिक बताऊं मैं इसकी, बीस पद हैं तो कितने बीस पद हैं तो बीस का स्क्वायर डायरेक्टली हो जाएगा चार सौ। और आपको यदि निकालना हो तो निकाल लो, यदि किसी ने निकाला होगा तो इसका योग कितना आएगा, चार सौ आएगा। ओके, और यहाँ पर देखिए, यहाँ पे है प्लस कॉस स्क्वायर थीटा, इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, दो कॉमन लेने के बाद एक से लेके बीस n into n plus one, इसकी ट्रिक होती है n into n plus one, तो ट्वेंटी बीस पद यानी कि बीस इंटू इक्कीस, ये इसकी शॉर्ट ट्रिक बनेगी। तो आप लोग चेक कर लेंगे स्वयं भी, क्योंकि कुछ लोग तो कर ही रहे होंगे। तो ये कितना आ जाएगा भाई, साइन स्क्वायर थीटा यानी चार सौ साइन स्क्वायर थीटा और बीस गुणे इक्कीस, तो ये बीस गुणे इक्कीस मैं कर दूं भाई कितना आएगा देख लो, बीस गुणे इक्कीस ओके तो इक्कीस जीरो इक्कीस और इक्कीस दूनी बयालीस, चार सौ बीस। तो ये कितना हो गया? चार सौ बीस sine sorry cos square theta equal to चार सौ पाँच। अब यहाँ से एक काम करिए, चार सौ sine square theta plus चार सौ cos square theta plus बीस cos square theta equal to कितना हो गया? चार सौ पाँच। ये देखिए, यहाँ से आप 400 कॉमन ले लीजिए तो ब्रैकेट में बचेगा sine square theta plus cos square theta का मान वन हो गया और ये हो गया 20 कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू कितनी हो गई? 405। तो इस स्टेटमेंट को लेके चलते हैं अगले पेज पे और सॉल्व करेंगे। लास्ट का कुछ बचा हुआ है थोड़ा सा, ये आ गए। कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, 20 cos square theta equal to 405 minus का 400, तो 20 cos square theta equal to 405 minus 400 बराबर कितना? 5। तो कॉस स्क्वायर थीटा बराबर हो गया पाँच बटे बीस। ओके, पाँच बटे बीस, पाँच बटे बीस का मतलब हो गया कितना? एक बटे चार। तो कॉस स्क्वायर थीटा बराबर हो गया एक बटे चार, तो कॉस थीटा बराबर हो गया कितना? प्लस माइनस एक बटे दो। क्योंकि न्यून कोण है और न्यून कोण मतलब पहला क्वाड्रेंट, और पहले क्वाड्रेंट में थीटा 90 डिग्री से कम होता है, तो कॉस थीटा किसको सूट करेगा यहाँ पे? कॉस 60 डिग्री को वन बाई टू, यानी थीटा बराबर कितने डिग्री? 60 डिग्री। ओके, तो आपसे क्या पूछा हुआ था पिछले क्वेश्चन में? ओके, कुछ मिस्टेक तो नहीं हो रही है? तो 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 ऊपर पहला वाला टर्म साइन का बन रहा है, दूसरा टर्म कॉस का बन रहा है। ओके ठीक है, तो 400 साइन स्क्वायर थीटा प्लस 400 कॉस स्क्वायर थीटा, 420 थे इसके, ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो वन से लेकर के 20 पद हो गए हैं 400, ठीक है, एकदम सही जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो थीटा का मान कितना आ गया? 60 डिग्री। तो हमसे पूछा गया है कि बताइए टेन थीटा क्या होगा इस क्वेश्चन में। तो इस क्वेश्चन में हमसे टेन थीटा पूछा गया था, तो बच्चों टेन थीटा यानी कि टेन सिक्सटी डिग्री, तो टेन सिक्सटी डिग्री का मान हो गया कितना? रूट थ्री। तो इसका आंसर कितना आएगा जी? Root three. डन, नोट कर लीजिए इसको, टेन थीटा का मान आएगा रूट थ्री। चलिए एक और क्वेश्चन देता हूं जो कि इस क्लास का, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन होगा, आप लोग इसको सॉल्व करके दीजिए जल्दी से। क्वेश्चन लिखिए, x का मान दिया गया है आपको x इक्वल टू, यस कोई बोल रहा कुछ?
X is equal to a cos cube theta, x is equal to a cos cube theta and y, sorry, a square cos cube theta and y square, y equal to a b square, यहाँ पे साइन करना पड़ेगा, x equal to a square sine cube theta and y equal to b square cos cube theta. तो आपको x और y में संबंध स्थापित करना है, ठीक है ना। एक आपको x और y में क्या स्थापित करना है, संबंध स्थापित करना है। तो आइए देखते हैं किस तरीके से संबंध स्थापित होगा। यहाँ पे x और y में आपको संबंध स्थापित करना है। देखिए यहाँ पे x अपॉन ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा साइन क्यूब थीटा। तो x अपॉन ए स्क्वायर को मैं क्या लिख सकता हूँ, x अपॉन ए स्क्वायर को लिख सकता हूँ साइन थीटा का होल क्यूब। तो यदि मैं यहाँ से इसको साइन थीटा बनाऊंगा तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा x अपॉन ओ स्क्वायर की पावर वन बाई थ्री। इसी तरीके से यहाँ से मैं y square upon b square बनाऊंगा तो ये क्या बनेगा, कॉस थीटा, सॉरी y है, कॉस क्यूब थीटा। तो y अपॉन बी स्क्वायर की पावर वन बाई थ्री कितना हो गया, ये हो गया कॉस थीटा। अब आपको यदि मैं इस तरफ स्क्वायर करके ऐड कर दूं तो आप जानते हैं कि sine square theta plus cos square theta equal to कितना होता है, वन। तो इसका होल स्क्वायर आ जाएगा। तो x अपॉन ए स्क्वायर की पावर कितना हो जाएगा, टू बाई थ्री, और ये हो जाएगा y अपॉन बी स्क्वायर की पावर टू बाई थ्री, क्योंकि पावर टू लगा दी ना इसलिए two by three equal to कितना, वन। यही होगा इसमें हमारा रिक्वायर्ड संबंध, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को यहीं पर हम फिनिश करते हैं, फिर नेक्स्ट क्लासेस में कल लेकर के आएंगे। अगर आप लोग इस तरीके से प्रोत्साहित रहेंगे और जुड़ते रहेंगे तो ये क्लासेस और भी संभव हो पाएंगी। बड़े लेवल पे मैं और बेहतर बेहतर आपको कंटेंट देने की कोशिश मेरी जारी रहेगी। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए नमस्कार, धन्यवाद।